नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं five singing tips for StarMaker. StarMaker पर अच्छा गाने के लिए पांच सिंगिंग टिप्स। अब कई लोग बोलेंगे,
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला जो सिंगिंग टिप है वो है साउंड इफेक्ट सेटिंग्स को लेकर। इसमें सबसे पहली चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि गाना रिकॉर्ड करने से पहले क्या सेटिंग करनी है। आपको मालूम होना चाहिए कि गाने की पिच को अपनी पिच पर कैसे लेकर आना है, साउंड सेटिंग्स कैसी रखनी है, ये सारी चीजें आपको मालूम रहनी चाहिए। दूसरा, गाना रिकॉर्ड करने के बाद क्या सेटिंग करनी है ये भी आपको मालूम होना चाहिए। आपको प्री रिकॉर्डेड इफेक्ट्स या इक्वलाइजर जैसे कि studio, party, pop, karaoke, hall, echo, blues, ये सारी चीजें मालूम होनी चाहिए कि इनको यूज कैसे करना है। या फिर अगर आप कस्टम इफेक्ट्स यूज करते हैं तो reverb, room size, equalizer, volume और ऑटो एडजस्टमेंट, ये सारी सेटिंग्स कैसे करनी है ये आपको आना ही चाहिए, वरना आपका सॉन्ग हंड्रेड परसेंट खराब ही बनेगा और कभी अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इन चीजों का आप ध्यान रखिए, साउंड इफेक्ट सेटिंग्स को कैसे सेट करना है। और जो भी सिंगिंग टिप्स आपको यहाँ दी जा रही है उससे रिलेटेड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप बस उस लिंक पर जाइए और वहां पर जाकर वो पूरा वीडियो देख लीजिए। दूसरी सिंगिंग टिप है सॉन्ग इन्फॉर्मेशन को लेकर। सबसे पहली टिप है वो गाना गाइए जो आपकी आवाज को सूट करता हो, जिसे गाकर आपको मजा आता हो। दूसरी टिप है, पता कीजिए कौन से वो Singers हैं जिनके गाने आप ज्यादा अच्छे तरीके से गा सकते हैं। आप कुमार सानू के गाने अच्छे गाते हैं तो कुमार सानू के गाने ज्यादा गाइए, सोनू निगम के गाते हैं तो सोनू निगम के गाइए, श्रेया घोषाल के गाते हैं तो श्रेया घोषाल के गाइए। तीसरी टिप, वो गाना गाइए जो गाना आपको पूरा आता हो और जिसे गाने में आपको बहुत ज्यादा मजा आए और सुनने वाले को भी ज्यादा मजा आए। चौथा, वो गाना गाइए जिसे आप जी सके, फीलिंग के साथ गा सके, क्योंकि फीलिंग के बिना गाना बिल्कुल ही मर जाता है। पांचवा, वो गाने भी गाइए जो आपकी आवाज को सूट ना भी करते हो या आपके सिंगिंग स्टाइल को सूट ना करते हो, पर तैयारी के साथ गाइए। उन गानों को रिकॉर्ड करके सुनिए कि आपने कैसा गाया है और सुनने वाले को अच्छा लगेगा या नहीं। छठा पॉइंट है, सिर्फ लोगों की प्रशंसा के लिए नहीं, अपने दिल की खुशी के लिए गाइए। फिर देखिए वो गाना कितना सुंदर बनता है।
Oh my God! Wow!
तीसरी सिंगिंग टिप है सिंगिंग इन्फॉर्मेशन के लिए। इसमें पहला पॉइंट है, गाने की सिचुएशन और मूड को समझकर वैसे ही आवाज में गाइए। जैसे कि हैप्पी सॉन्ग्स हैप्पी आवाज में गाइए,
सेलिब्रेशन, नाचो धनाधन, म्यूजिक बजाओ, कह दो ये सबसे।
सैड सॉन्ग्स सैड वाली आवाज में,
अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना।
और रोमांटिक सॉन्ग्स रोमांटिक आवाज में गाइए।
तू सफर मेरा, है तू ही मेरी मंजिल।
दूसरा पॉइंट है सिचुएशन के हिसाब से गाने की फीलिंग को ध्यान में रखकर गाइए, क्योंकि बॉलीवुड सिंगिंग या कहें प्लेबैक सिंगिंग में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस फीलिंग का ही होता है। तीसरा पॉइंट है सुर, नोट्स, कंपोजिशन, विब्राटो, हाई और लो पिच, रिदम, इम्प्रोवाइजेशन, ये सब आपको पता है तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इससे आपके गाने बहुत ज्यादा अच्छे टच के साथ बनेंगे और सुनने में बहुत ज्यादा मजा आएगा। चौथा, गाने में शब्दों के प्रोनाउंसिएशन पर खास ध्यान रखिए। एमटीआई प्रॉब्लम की वजह से प्रोनाउंसिएशन खराब हो सकता है, जैसे तू मेरी जिंदगी है, तू मेरी हर खुशी है। तो इस तरीके से एमटीआई प्रॉब्लम की वजह से प्रोनाउंसिएशन खराब हो सकता है, इसका खास ध्यान रखें। पांचवा पॉइंट है, गाने के शब्दों में वही फीलिंग्स और इमोशंस लाने की कोशिश कीजिए जो Singers ने गाते समय शब्दों में डाले हैं। चौथा पॉइंट है अभ्यास, यानी कि प्रैक्टिस। कोशिश कीजिए अगर आप दो से पांच गाने आप रोज गा पाए, भले ही उन्हें पोस्ट ना करें। ऐसा करने से आपके गले का अभ्यास होगा और आपके गले के वोकल कॉर्ड्स खुलने शुरू हो जाएंगे। और ज्यादा गाने रिकॉर्ड करके सुनने से आपको अपनी सिंगिंग में क्या-क्या इंप्रूव करना है वो भी पता चलता रहेगा, क्योंकि StarMaker पर कोई भी आपकी गलतियों को नहीं बताएगा, क्योंकि आप बुरा मान सकते हैं या फिर आप उसी की गलतियां निकालने लगेंगे।
कर मेरे को मेरे को जानता नहीं है ये।
और ये फैक्ट है, सच सुनकर बुरा तो लगता है, पर फीडबैक अगर पॉजिटिव वे में लिया जाए तो बहुत ही अच्छा रहता है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
और अगर आप सुरों का अभ्यास कर सकें हारमोनियम या फिर वॉक बैंड के थ्रू, बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
पांचवा पॉइंट है, अगर आपको सच में अच्छा गाना है और अपनी गलतियों को सुधारना है तो आपको एक सच बोलने वाले दोस्त की जरूरत पड़ेगी जो आपको सच बता सके कि आप कैसा गा रहे हैं।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा, हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहे, तुमसे ना हो पाएगा।
इसके लिए वो दोस्त आपको खुद ढूंढना होगा, एक ऐसा दोस्त जिसे संगीत की समझ हो और संगीत सीखा हुआ हो तो सोने पे सुहागा,
कैसा लगा मेरा मजाक?
क्योंकि असली सच तो वही बताएगा जिसे वो खुद पता होगा। वरना StarMaker पर सारे ही किशोर कुमार, कुमार सानू, सोनू निगम, लता मंगेशकर और श्रेया घोषाल हैं, जिन्हें संगीत के बारे में सब कुछ मालूम है, और वो भी मालूम है जो संगीत सीखे हुए विशारदों को भी नहीं मालूम।
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
मुझे सब पता है और मुझे सब करना आता है में बहुत ज्यादा फर्क होता है। तो दोस्त, उस दोस्त को ढूंढिए जो आपको ये फर्क बता सके और आपकी सिंगिंग में इम्प्रूवमेंट करवा सके। तो ये थे five singing tips for StarMaker singing. इससे आप अपने StarMaker के सॉन्ग्स को बहुत अच्छा बना सकते हैं। फिर दोबारा से बता देता हूँ, ये सिंगिंग टिप्स से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो सारे के सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, उससे आप ये सारी की सारी चीजें आराम से समझ सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अपने दोस्त अपने मित्र आरके को इजाजत दीजिए और याद रखिएगा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है और नोटिफिकेशन वाली घंटी भी जरूर बजानी है, क्योंकि मुस्कुराहट बांटने से बढ़ती है।